Hello everyone and welcome to Mister introdent YouTube channel. आज इस शॉर्ट वीडियो में हम लोग electoral geography के बारे में जानेंगे, इसके कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस को देखेंगे, क्या होती है electoral geography, कैसे ये रिलेट करती है आपकी पॉलिटिकल geography से। इसके अलावा हम लोग separately geography of voters participation and geography of representation को भी इस वीडियो में कवर करेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। So without wasting much time let us start with the video.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine so you.
सबसे पहले हम लोग देखेंगे electoral geography होती क्या है। It is the study of geographical aspects of organisation, conduct and result of elections. आपको नाम से ही पता चल रही है electoral geography यानी इलेक्शंस से रिलेटेड है। कैसे इलेक्शंस होते हैं, किस तरीके से इलेक्शंस को मैनेज किया जाता है, कैसे इलेक्शंस के रिजल्ट आते हैं। अब इसी चीज़ को, ये तो एक पॉलिटिकल प्रोसेस हो गई, इसी में आप geography को कैसे इंक्लूड कर लोगे, कैसे ये electoral geography हो गई, किस तरीके से एक पर्टिकुलर रीजन में, जब हम लोग बात करते हैं एक रीजन में कैसे इलेक्शंस होते हैं, एक रीजन में कैसे रिजल्ट्स आते हैं, एक रीजन में किस तरीके के लोग जीतते हैं, एक रीजन में किस तरीके की पॉलिटिक्स को लोग ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, एक रीजन में कैसा डेमोक्रेटिक सिस्टम है, एक रीजन में इलेक्शंस का क्या मोटिव रहता है, क्या इलेक्शंस फेयरली होते हैं, क्या इलेक्शंस जो है वो आ, कुछ उनमें करप्शन है, या किस तरीके की जो इलेक्शन कराने वाली जो बॉडी है वो किसी एक रीजन या यहाँ पर हम लोग एक कंट्री की बात कर सकते हैं, एक कंट्री में जो बॉडी है वो इंडिपेंडेंट है या फिर उस पर किसी दूसरे का पावर है, किसी तरीके से जो इलेक्शंस है वो फेयर एंड इक्विटेबल हो भी रहे हैं कि नहीं, इन सब चीज़ों को जो हम लोग पढ़ते हैं तो हम लोग एक्चुअल में electoral geography को पढ़ रहे होते हैं। ये एक सब फील्ड है पॉलिटिकल geography की। पॉलिटिकल geography किसकी सब फील्ड है आपको पता है, ह्यूमन geography की। तो जो हम ब्रांचेज वाला जब चार्ट इससे पहले की वीडियोस में हमने डिस्कस किया ह्यूमन geography, उसकी सब फील्ड आपकी होती है पॉलिटिकल geography, और पॉलिटिकल geography की भी दो सब फील्ड्स होती है, एक इलेक्टोरल और एक मिलिट्री साइंसेज। ठीक, अब electoral geography जो मेन इसका मोटिव है वो है कि इलेक्शंस कैसे होंगे, कहाँ होंगे, किस तरीके से कराए जाएंगे, क्या उसका रिजल्ट आता है और किस तरीके के जो पैटर्न्स है किसी एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में, वो इलेक्शंस के रिजल्ट में एक पैटर्न कैसा दिखता है, इन सब चीज़ों को हम लोग electoral geography में पढ़ते हैं। देखिए areas of study within electoral geography, सबसे पहले हम लोग स्पेशियल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इलेक्शंस देखते हैं। मतलब अलग-अलग जगह में, एक ही देश में कई अलग-अलग स्टेट्स हो सकते हैं। इंडिया की अगर बात करें तो अलग-अलग स्टेट्स के इलेक्शन होते हैं, फिर पूरा कंट्री में इलेक्शन होता है, अलग-अलग जगहों पर हर एक शहर में, हर एक डिस्ट्रिक्ट में आपका विलेज के भी इलेक्शंस होते हैं, पंचायत के इलेक्शंस होते हैं, अलग-अलग तरीके के इलेक्शंस होते हैं। तो हम लोग स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इलेक्शन को देखते हैं और साथ ही साथ कैसे अलग-अलग जगहों पर वोटिंग पैटर्न्स में क्या स्पेशल वेरिएशन होते हैं या क्या ऐसे चेंजेस होते हैं वोटिंग पैटर्न्स में, इसे भी हम लोग समझते हैं। इसके अलावा हम लोग देखते हैं एनवायरनमेंट का क्या फैक्टर होता है या क्या इन्फ्लुएंस होता है आपके वोटिंग डिसीजंस पे। जो अलग अलग तरह के जो लोग होते हैं, जो यूरोपियन कंट्रीज़ में रहते हैं, उनका अलग कुछ वोटिंग डिसीजन बनता होगा एनवायरनमेंट की वजह से, या जो आपके अफ्रीकन नेशंस में रहते हैं या जो आपके ट्रॉपिकल एरियाज़ में रहते हैं, वहाँ पर क्या क्या प्रॉब्लम होती है, क्या क्या उनके एनवायरनमेंट की वजह से वो किस तरीके के लोगों को, वो किस तरीके के लीडर्स को चुनना चाहते हैं, ये सब चीज़ें भी हम लोग electoral geography में पढ़ते हैं। फिर इलेक्टोरल सिस्टम्स के बारे में पढ़ते हैं। इलेक्टोरल सिस्टम्स यानी बैलेट सिस्टम हो गया आपका, ईवीएम हो गई, या किस तरीके की आखिर वोटिंग है, ऑनलाइन वोटिंग हो रही है या फिर आपकी ऑफलाइन किस मेथड से हो रही है, उन सब चीज़ों को भी हम लोग electoral geography में पढ़ते हैं। इसके अलावा special variation in power and in policy implementation, powers में भी अलग अलग जगह में, अलग अलग स्टेट्स में या अलग अलग कंट्रीज़ में क्या वेरिएशन हो रहा है, इसको भी हम लोग electoral geography में पढ़ते हैं। अब हमने इसका मीनिंग देख लिया, एरियाज ऑफ study देख लिया, अब हम लोग देखेंगे इसका स्कोप क्या है। इलेक्टोरल सिस्टम्स के बारे में पढ़ते हैं, हमने अभी डिस्कस किया, बैलेट सिस्टम है या फिर आपका ईवीएम मशीन है या फिर कौन सा ऑनलाइन कोई मेथड है या कोई दूसरा तरीका है आपका वोटिंग का, किस रीजन में, अमेरिका में कैसी वोटिंग होती है, कैसे प्रेसिडेंट इलेक्ट होता है, इन सब चीज़ों को हम लोग पढ़ते हैं। फिर वोटर्स बिहेवियर, अच्छा देखिए ये जो मैंने आठ पॉइंट्स इंक्लूड किए हैं यहाँ पर, यही आठ पॉइंट्स आपके क्या होते हैं, एलिमेंट्स ऑफ electoral geography भी होते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए एलिमेंट्स ऑफ electoral geography या फिर स्कोप ऑफ electoral geography, तो आप इन्हीं आठ पॉइंट्स को वहाँ पर भी इंक्लूड कर सकते हैं और थोड़ा-थोड़ा जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ उसको एज अ पैराग्राफ आप वहाँ पर लिख सकते हैं। एजुकेशन का क्या रोल है, आपका किसी भी जगह पर जो लोग हैं उनका लिटरेसी अगर अच्छा है तो उनका डेमोक्रेसी को लेके या वोटिंग को लेके या वोटिंग में पार्टिसिपेट करने को लेके वो अवेयर होंगे, उन्हें अपने राइट्स पता होंगे। तो एजुकेशन का किसी एक रीजन में जो ज़्यादा जहाँ पर पढ़े लिखे लोग हैं या फिर जहाँ पर ज़्यादा लिटरेसी रेट है, तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वहाँ पर ज़्यादा वोट करने भी लोग जाएंगे। पॉलिटिकल geography के बारे में भी हम लोग जानते हैं with the help of electoral geography. अब उसी में हम लोग कैंपेनिंग और आउटरीच को भी पढ़ते हैं। कैंपेनिंग और आउटरीच यानी किस तरीके से पार्टीज़ अपना कैंपेनिंग करती है और कैसी कैंपेनिंग, कैसी आइडियोलॉजी को प्रेजेंट करने से हम जीतेंगे या हम जीत सकते हैं। आप देखते होंगे बहुत बड़े-बड़े पॉलिटिकल थिंकर्स होते हैं या जियोग्राफिक थिंकर्स होते हैं जो कि कई सारी पार्टीज़ को सपोर्ट करते हैं। वो बताते हैं कि आप इस तरीके से अपना कैंपेन करो, आप इस आइडियोलॉजी को लोगों के सामने प्रस्तुत करो, आप ऐसा बताओ कि हमारा जो मैनिफेस्टो है उसमें हम लोग ये ये चीज़ें करेंगे, आप हमें वोट दीजिए तो हम ऐसा बिहेवियर रखेंगे, हम ऐसे करके सरकार चलाएंगे। तो वो सारी चीज़ें क्या होती है, आपका electoral geography के ही स्कोप में आ जाती है। जेंडर पार्टिसिपेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आखिर किसी कंट्री में वुमेन का कितना पार्टिसिपेशन है, वुमेन वोट कर रही है कि नहीं कर रही है, या मेन का क्या रेशियो है वुमेन के कंपेरेटिवली, ये सारी चीज़ें भी हम लोग electoral geography में कवर करते हैं। पावर पॉलिटिक्स तो पॉलिटिकल geography का भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, मिलिट्री geography का भी इंपॉर्टेंट पार्ट है और साथ ही साथ electoral geography का तो है ही कि आपको पता है जो भी रिजल्ट्स आएंगे उसके बाद आपका चीफ मिनिस्टर, आपका प्राइम मिनिस्टर, आपका प्रेसिडेंट चूज़ होगा, उसके हाथ में कई सारे पावर्स आएंगे, वो अपनी कैबिनेट बनाएगा, वो सारी चीज़ें करेगा। ओवरऑल उसके हाथ में एक कंसंट्रेशन ऑफ पावर होगा जिसके लिए लोग लड़ते हैं, जिसके लिए लोग इलेक्शंस कराते हैं। पावर किसके हाथ में जाएगी, यही बेसिक मोटो होता है किसी भी कंट्री में इलेक्शंस को कराने का। सो ये भी हमारे स्कोप में आ जाता है। अब नेक्स्ट हम लोग देखेंगे importance क्या है electoral geography की। देखिए electoral geography को जो भी बच्चे पढ़ते हैं या जो भी ये पॉलिटिकल साइंटिस्ट पढ़ते हैं, उनका एक मोटिव रहता है दैट कि वो फेयर और इक्विटेरी, इक्विटेबल representation करवा पाए, यानी हर एक रीजन का, हर एक, एक पर्टिकुलर स्टेट का या फिर आपका विलेज का, डिस्ट्रिक्ट का एक फेयर तरीके से इलेक्शंस हो, फेयर उन्हें representation मिले लोगों को, एक पर्टिकुलर जाति के लोगों को, एक पर्टिकुलर ट्राइब्स के लोगों को। ये सारी चीज़ें हम लोग electoral geography में सीखते हैं कि कैसे ये सब करना है। वोटिंग का बिहेवियर समझने की कोशिश करते हैं कि एक जगह के लोग किस आधार पर, रिलीजन के आधार पर वोट दे रहे हैं, एजुकेशन के आधार पर वोट दे रहे हैं या कामों के आधार पर, डेवलपमेंट के आधार पर वोट दे रहे हैं। ये सब चीज़ें भी हम लोग समझते हैं। पॉलि-, पा-, पावर पॉलिटिक्स को भी हम लोग यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं। इन्फॉर्मिंग पॉलिसी डिसीजंस, ये भी हम लोग क्या-क्या पॉलिसी के क्या डिसीजंस होते हैं, कौन सी ऐसी पॉलिसीज़ है जो गवर्नमेंट, अ, एक तरीके से इम्प्लीमेंट करती है जिसकी वजह से वोटिंग में चेंजेस आते हैं, ये सब भी हम लोग पढ़ते हैं। और टारगेटिंग आउटरीच एफर्ट्स, यानी वही कैंपेनिंग की बात यहाँ पर हो रही है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखेंगे electoral geography is an important field of study that can help ensure fair and equitable representation and promote more effective political engagement by analysing the spatial patterns. ये आपका थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट है। Electoral geography जो है वो आपको जो भी geography और पॉलिटिक्स के बीच में रिलेशनशिप है उसको इस्टेब्लिश करने में मदद करता है, उसको जानने में मदद करता है कैसे किसी एक जगह की, एक ज्योग्राफिक लोकेशन के लोग किस तरीके की वोटिंग करते हैं, किस तरीके के वहाँ पर रिजल्ट्स आते हैं, इसको हमें समझने में electoral geography मदद करता है। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है geography of voters participation. Obvious सी बात है, कोई भी इलेक्शन हो रहा है तो वहाँ पर अगर लोग ही पार्टिसिपेट ही नहीं करेंगे, वोटर ही नहीं होंगे, तो फिर उस इलेक्शन का कोई मतलब नहीं है। अब किस जगह पे कितने वोटर्स होते हैं, कहीं पर कुछ कुछ कॉन्स्टिट्यूंसी में आपने सुना होगा वोटिंग परसेंटेज बहुत हाई होता है, लोग बहुत वोट करते हैं, कुछ कुछ जगह पर लोग कम वोट करते हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों वोटर्स का पार्टिसिपेशन एक जगह कम है, एक जगह ज़्यादा है? जब हम लोग इसको पढ़ते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, geography of voters participation. कुछ ऐसे ऐसे फैक्टर्स भी है जिस जो कि आपका इन्फ्लुएंस करते हैं कि लोग कहाँ पर ज़्यादा वोट करेंगे, कहाँ पर कम, उनको भी हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। पहला क्या है, डेमोग्राफिक, यानी लोगों की एज क्या है, इनकम। अगर कोई बहुत ही वृद्ध देश है कहाँ जहाँ पर लोग बहुत बूढ़े हैं या ये है, जा नहीं सकते, बीमार है, कुछ ऐसा है, इनकम लोगों की कम है, एजुकेशन लेवल अगर कम है, है या कुछ पर्टिकुलर रेस एथनिसिटी होती है जो वोटिंग नहीं करना चाहते हैं, ऐसा कुछ है, तो ये सब कुछ फैक्टर्स होते हैं। पॉलिटिकल कल्चर, उनके यहाँ वोटिंग को लेकर क्या कल्चर बना हुआ है, लोग ज़्यादा इंटरेस्टेड है भी कि नहीं है, कि बिल्कुल ऐसे ही होता नहीं, नाम मात्र की वोटिंग हो जाती है। जैसे आपने देखा होगा कई सारे ऐसे देश है जहाँ पर ऐसे ही नकली में वोटिंग करा देते, कुछ लोगों से करा देते हैं और दिखा देते कि चलो हम तो जीत गए, हमने तो डेमोक्रेसी फॉलो की है। तो पॉलिटिकल कल्चर पे भी डिपेंड करता है। इलेक्टोरल सिस्टम्स यानी अगर देखो ईजी सिस्टम्स होंगे, ऑनलाइन वोटिंग हो रही है या ईवीएम की मदद से हो रही है या कुछ ऐसा ईजी कोई ऐसा सिस्टम बेटर बन जाता है तो लोग ज़्यादा वोट करते हैं। और अगर कुछ हार्ड है, आपको बहुत सारे लेवल्स पास करने हैं, आपका जो इलेक्शन की जो लिस्ट होती है, वोटर्स लिस्ट होती है, उसमें नाम आने के लिए बहुत क्राइटेरिया है, या आपको आपका वोटिंग कार्ड नहीं बन रहा है, बहुत प्रॉब्लम है, सरकारी जगहों पर आपको जाना पड़ रहा है, तो फिर उससे वोटिंग का पार्टिसिपेशन भी कम होता है, लोग अनइंटरेस्टेड हो जाते हैं। ज्योग्राफिक फैक्टर्स ऑब्वियसली बात है, पॉपुलेशन डेंसिटी, अर्बनाइजेशन और डिस्टेंस फ्रॉम पोल्स। अगर पोल्स बहुत दूर दूर है, 50-50 किलोमीटर दूर पे अगर एक एक पोल अगर लगाया जाएगा तो लोग कम पार्टिसिपेट करेंगे, उतना दूर कोई क्यों जाएगा वोट करने के लिए। सो ये था हमारा geography of voters participation. Last topic जो इस वीडियो में हम कवर कर रहे हैं वो है geography of representation. Representation का मतलब क्या है, जब हम लोग पढ़ते हैं कि किसी एक रीजन से आखिर कितने लोगों को representation मिल रहा है किसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से। जैसे आपने अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन जब पढ़ा होगा तो वहाँ पर अलग-अलग स्टेट से अलग-अलग रिप्रेजेंटेशंस होते हैं। अलास्का में जैसे एक ही इंसान का representation होता है आपका, शायद सीन सॉरी सीनेट में तो दोनों दो दो लोगों का होता है। हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स जो आपके होते हैं उसमें क्या होता है, अलग-अलग लोगों से अलग-अलग आपका representation होता है, अलग-अलग एरियाज के अकॉर्डिंग। जो स्टेट ज़्यादा बड़ा है वहाँ से ज़्यादा लोग आपके रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, ज़्यादा लोग का इलेक्शन होता है। जो स्टेट आपका छोटा है या जहाँ पर जैसे अलास्का में ज्योग्राफिक कंडीशंस बहुत हार्श है, वहाँ ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं है, वहाँ पर बहुत ही ठंडा क्लाइमेट रहता है, लोग ज़्यादा वहाँ रहते नहीं है, तो इस वजह से उसका जो पॉलिटिकल representation है वो थोड़ा कम है। तो जब हम लोग इन चीज़ों को पढ़ते हैं कि आखिर कौन सी स्टेट का लोकसभा में, चलिए इंडिया से एग्जांपल रिलेट करते हैं कि लोकसभा में आखिर उत्तर प्रदेश की कितनी सीटें हैं, आपको पता है अस्सी सीटें, कुछ दूसरे स्टेट्स होंगे उनकी अलग सीटें होंगी, कुछ जैसे गोवा की सीटें काफ़ी कम होंगी, सिक्किम की सीटें काफ़ी कम होंगी। तो बेसिक क्या आइडिया है कि कैसे geography, क्योंकि सिक्किम एक छोटा देश, सॉरी एक छोटा स्टेट है, या जो गोवा है वो एक छोटा स्टेट है, तो उसका representation भी कम है, और उत्तर प्रदेश एक बहुत बड़ा स्टेट है तो उसका representation भी नेशनल जो आपकी पावर पॉलिटिक्स है या जो नेशनल आपका representation है उसमें कम है नेशनल गवर्नमेंट में। अगेन representation के भी वही सेम फैक्टर्स होते हैं, डेमोग्राफिक्स हो सकता है, पॉलिटिकल आइडियोलॉजी, कुछ जैसे बंगाल वगैरह में ये हमेशा से ही representation ज़्यादा रहा है क्योंकि वो लोग आइडियोलॉजिकली बहुत आगे रहते थे, पॉलिटिक्स में बहुत इन्वॉल्व रहते थे जो बंगालीज थे या जो आपके बंगाल के जो भी एरिया, बंगाल, बिहार एंड उत्तर प्रदेश वाला एरिया, हमेशा से ब्रिटिशर्स के टाइम से भी ये वहाँ पर representation हाई रहा है। इसके अलावा कुछ हिस्टोरिकल पैटर्न्स भी है, जैसे कुछ जगहों पर जहाँ पर पहले representation ज़्यादा मिलता था उन्हें आज भी मिलता है, जो नए स्टेट्स बने उन्हें थोड़ा कम representation मिलता है। तो ये सारी चीज़ों को हम लोग एक सेपरेट सब फील्ड में पढ़ते हैं जिसका नाम है geography of representation. So this was all about this video. अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इस टॉपिक के हैंड रिटन नोट्स आपको चाहिए तो आप मेरे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। और thank you for watching, please do like, share and subscribe.